सवाल नंबर 21, चलिए अब बस मुझे ये तय करना है कि आपको होमवर्क देना है कि यहां करना है। सवाल नंबर 21, 21 क्वेश्चन में क्या कहता है, a company manufacturing single product, marginal costing दे रखा है आपको। सर मार्जिनल कॉस्ट क्या होता है? सर मार्जिनल कॉस्ट होता है sir variable cost. Fix cost दे रखा है आपको, ठीक है sir. The market is such that up to 4000 unit can sold rupees डेढ़ रुपया, सेलिंग प्राइस भी मिल गया, but any additional sales must be made एक रुपया। कहता है एडिशनल सेल्स हम कितना करेंगे, जो भी बेचेंगे इसके बाद वो एक रुपए में बेचेंगे। There is plan to profit 20,000 और ये प्रॉफिट कर रहे हैं 20,000। How many must unit sold, इसका मतलब सर क्या कहानी बनी, कितने यूनिट बेचना है। तो सर ये क्या कहता है, ये कहता है हमारा जो सेल्स, अगेन वही फॉर्मूला लगाते हैं, वो वीसी प्लस में एफसी हो जाए और जो प्रॉफिट हो जाए वो कितना हो जाए, 20,000। तो अभी ये कह रहे हैं कि the market such up to 4000 unit can be sold डेढ़ रुपया, हम डेढ़ रुपए में बेचेंगे, बट एनी एडिशनल मेड, कोई भी एडिशनल बेचा जाए तो कितने रुपए एक्स्ट्रा बेचेंगे हम, मतलब वो डेढ़ रुपए के बजाय कितने का बिकेगा, एक रुपए का। तो हम सबसे पहले, सबसे पहले सेल्स की बात कर लेते हैं। तो सेल्स क्या होगा, सेल्स क्या होगा, यहां पे वीसी दे रखा है हमें, there is plan how many must unit to be sold, कितने यूनिट सोल्ड करना है। तो हमारा प्रॉफिट है, चलिए इक्वेशन बनाते हैं। सेल्स सर, सेल्स होगा हमारा चालीस हजार, चालीस हजार into zero point seven five plus, plus आपका एक रुपया इंटू में एक्स यूनिट नहीं पता, वीसी, वीसी कितना होगा सर, वीसी होगा हमारा, नहीं ये डेढ़ रुपया है ना, ये डेढ़ रुपया है, ये डेढ़ रुपया, वन पॉइंट फाइव। वीसी होगा सर चालीस हजार इंटू में जीरो पॉइंट सेवन फाइव और जो एक्स्ट्रा यूनिट होगा वो भी प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स्ट्रा यूनिट नहीं पता ना, तो एक्स्ट्रा यूनिट के लिए एक्स इंटू में zero point seven five plus F C हमारा फिक्स रहने वाला है। एफ सी सवाल में दे रखा है क्या जी, दे रखा है बारह हजार, और हमारा प्रॉफिट कितना होने वाला है, प्रॉफिट होने वाला है बीस हजार। इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो ये क्या आ जाएगा हमारा साठ हजार plus X is equal to ये आ जाएगा हमारा क्या आ जाएगा? चालीस हजार इंटू सेवन फाइव यानी तीस हजार और plus zero point seven five X और प्लस बारह और दो, बारह और बीस, बत्तीस हजार। तो हम सॉल्व कर लेते हैं एक्स वाले को इस साइड लेके, क्या आएगा? Zero point two five, zero point two five और ये कितने हो गए? बासठ, और बासठ में साठ तो दो हज़ार बचेंगे पॉजिटिव। तो x is equal to दो हज़ार divided by zero point two five, दो हज़ार divided by point two five. तो सर इसे कितने यूनिट बेचने होंगे? आठ हज़ार एक्स्ट्रा यूनिट बेचने पड़ेंगे, यानी ये हो गया एक्स्ट्रा यूनिट, एक्स्ट्रा यूनिट। और पहले से यूनिट क्या बेच रहे थे? चालीस, टोटल अड़तालीस। एक बार आंसर चेक करिए इसका अगर आपके पास है तो। हाँ, अड़तालीस हजार। Sales variable cost percentage less. Abhishek आपने किसका जवाब दिया है पता ही नहीं है मुझे। अमन सत्तर हजार, पता नहीं क्या बताया आपने सत्तर हजार। बताएं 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 जल्दी बताएं, कोई डाउट इसमें? अमन सत्तर हजार जो आपने मुझे जवाब दिया है मुझे समझ नहीं आ रहा है, सत्तर हजार किसका जवाब दिया है? चलिए डाउट ले लें, फिर से एक्सप्लेन कर दो सर एक बार। ओके मानसी गोयल, यस मानसी बताइए, बताइए मानसी,
जो आपने क्वेश्चन बनाई है ये समझ नहीं आया मुझे।
ये समझ में नहीं आया, इसको दोबारा बताना है,
Yes sir.
ठीक है। देखिए सवाल पहले समझिए, क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग है और वो वीसी, वीसी इसका है 0.75, ठीक है, और कहता है fixed cost उस कंपनी का हमारे दे रखा है बारह हजार, कुछ जानकारी लिख रहा हूं। और कहता है यूनिट जो है हम सोल्ड यूनिट कर रहे हैं, वो यूनिट अभी करंटली चालीस हजार तो बेच रहे हैं, लेकिन, लेकिन जो बेच रहे हैं ना वो किसने भाव में बेच रहे हैं, 1.5, ये सेलिंग प्राइस है। कहता है जो भी हम एडिशनल यूनिट बेचेंगे, कुछ और यूनिट बेचना चाहते हैं, जो भी एडिशनल यूनिट बेचेंगे, सबसे पहली कहानी तो इसने ये कही कि हम जो प्रॉफिट कमाना चाहते हैं वो तीस हजार, तो भाई तीस हजार प्रॉफिट कमाने के लिए इतने यूनिट में तो नहीं हो रहा, कुछ एक्स्ट्रा यूनिट भी बेचना पड़ेगा। तो इसने बोला कि कितने एक्स्ट्रा यूनिट बेचोगे जो कि आपको अलग से करना पड़े, कितने एक्स्ट्रा यूनिट बेचोगे। जिसको ये समझ में नहीं आया ना, इसको और बड़ा सिंपल तरीके से कर लेते हैं। सिंपल तरीके से सबसे पहले हम क्या करते हैं सर, सेल्स हम नॉर्मली निकाल देते हैं चालीस हजार, चालीस हजार इंटू में चालीस हजार one point five, that is sixty thousand. Minus VC कर लो सर, चालीस हजार इंटू में पॉइंट सेवन फाइव, कितने आ गए थे ये? चालीस हजार इंटू में पॉइंट सेवन फाइव, बावन हजार, पॉइंट सेवन फाइव, तीस हजार। और ये आगे हमारे माइनस कर देंगे तो तीस हजार, माइनस एफ सी कर दो सर, अगर एफ सी कर दें तो तीस हजार माइनस में कितने थे, बारह हजार थे ना, तो अब ये आ गया अठारह हजार, यानी यहाँ प्रॉफिट कितना है, दैट इज ये प्रॉफिट। लेकिन company want to earn, company want to earn profit, sir company earn करना चाहती है कितना, तीस, यानी कंपनी को और कितने प्रॉफिट में अठारह कर रही है, तो और कितना रिक्वायर्ड है सर, और कितना रिक्वायर्ड है, तो बोलोगे सर तीस चाहती थी, अठारह तो कमा ही लिया, अब कितना कमाना चाहता है, बारह हजार। तो बड़ी बेसिक सी बात है, बड़ी बेसिक सी बात है, एक पे कितना कमा रहा है, प्रॉफिट निकालिए एक यूनिट पे। तो सर एक यूनिट का सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस एक है और variable cost कितना है, सेवन फाइव, यानी एक यूनिट पे टू पॉइंट फाइव कमा रही है। सर fixed cost भी है, तो fixed cost तो पहले ही हमारा कवर हो चुका है। तो इसका मतलब सर बारह हजार रुपए कमाने में आपको इतने रुपए प्रॉफिट इक्वल है। तो यूनिट ऐसे निकाल सकते हो, कैसे निकालोगे, बारह हजार डिवाइडेड बाय zero point two five. तो अगर मैं बारह हजार डिवाइडेड बाय पॉइंट टू फाइव कर दूं तो सर अड़तालीस हजार, अड़तालीस हजार मुझे यूनिट बेचना पड़ेगा, अड़तालीस हजार यूनिट। और एक यूनिट कितने का है हमारा, एक यूनिट कितने, यानी अड़तालीस हजार रुपए का सामान बेचना होगा, ये तो रुपए है ना, तो यानी अड़तालीस हजार रुपए का अमाउंट बेचना पड़ेगा, यानी हमें चाहिए एक्स्ट्रा बारह हजार और पॉइंट टू फाइव का प्रॉफिट से अड़तालीस हजार। तो हाँ हाँ, अब अड़तालीस हजार बेचना है, जो कि हमारा पीछे आ रहा था, पीछे भी देखोगे तो क्या आ रहा है हमारा अड़तालीस हजार। अब एक बार इस यूनिट को भी समझ लो, इस इक्वेशन को भी। सर हमारा सेल्स होगा, अब सेल्स की दो वैरायटी हैं सर, दो वैरायटी कौन सी है, एक है डेढ़ रुपए वाला वैरायटी और एक है एक रुपए वाला वैरायटी। डेढ़ रुपए वाला तभी तक कस्टमर से वसूल सकते हो जब तक आपकी यूनिट बिकेगी कितनी, चालीस हजार। तो ये रहा मेरा एक सेल्स, ये रहा एक सेल्स। उसके बाद चालीस हजार से जितना भी यूनिट ऊपर बेचोगे तो आपको रुपये में बेचना है। तो चालीस हजार से कितने यूनिट बेचना है सर पता ही नहीं है, तो मैंने मान लिया एक्स यूनिट बेचना है। तो एक रुपए इंटू में यूनिट, यूनिट नहीं पता तो मैंने एक्स मान लिया। तो पहले तो आप इस इक्वेशन को डिटरमाइन करिए कि ये इक्वेशन आपको समझ में आ गया। पहले बताइए सेल समझ में आ रहा है तो सारी कहानी ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, हाँ या ना बताइए। सर तीस हजार क्यों लिया, सवाल में दे रखा है तीस हजार प्रॉफिट। ओके सवाल में बीस है तभी वो पीछे गलत आ गया, सवाल में बीस का प्रॉफिट है ना, तभी मैं कहूं कि यहां पे थोड़ा एरर आ गया, सवाल में बीस है। चलिए लीजिए, सवाल में बीस है तो अठारह, दो हज़ार कमाने हैं ना और तो दो हज़ार लीजिए, दो हज़ार। जब भी मैं यहाँ पे थोड़ा सा रुक गया, मैंने कहा ऐसा कैसे, तो दो हज़ार करोगे कितने आएंगे, दो हज़ार, अभी आ गया ना आठ हज़ार, यानी आठ हज़ार ये वाला यूनिट आया था और चार हज़ार। चलिए ठीक है, आपको ये समझ में आ गया। पहले ये चीज बताइए, ये समझ में आया आपको प्रॉपर? क्या ये समझ में आ गया आपको? अगर ये समझ में आ गया तो सर यूनिट जो बिकेंगे, variable cost, variable cost क्या होगा, एक तो नॉर्मल और एक एक्स्ट्रा यूनिट का, एक्स्ट्रा यूनिट पता नहीं है तो एक्स मान लिया, ये हमारा fixed cost है, ये प्रॉफिट है। इस इक्वेशन को पूरे को जब सॉल्व किया तो हमें एक एक्स का वैल्यू निकल पाया, और एक्स क्या था सर, एक्स हमारा था एडिशनल यूनिट, एक्स क्या था एडिशनल, जो कि हमारा आंसर क्या आया, हमारा आंसर ये आया। तो हमारा एक्स्ट्रा यूनिट था ये, तो हमें टोटल यूनिट अगर निकालना हो तो चालीस हजार तो पहले ही बेच रहे थे, आठ हजार और एक्स्ट्रा बेचना है, तो टोटल आ गए हमारे अड़तालीस हजार यूनिट। बड़ी सीधी सी बात है, क्लियर क्लियर। चलिए और चलते हैं नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके लिए। इसी को दो बार करा हमने, क्वेश्चन नंबर एक बाईस, इक्कीस कहाँ गया, अच्छा इक्कीस तो किया ही था, बाईस क्या।